गुड मॉर्निंग मैं Dr. Danny Saxena. लीजिए, आज यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन के एक ऑटोनोमस बॉडी की बात करते हैं, जिसको कहा जाता है NAAC National Assessment and Accreditation Council. Hindi में बोलते हैं राष्ट्रीय मूल्यांकन एवं प्रत्यायन परिषद। जानते हैं नैक के बारे में? जैसा कि आप देख रहे हैं नैक का लोगो, जिसमें इंडिया के मैप के अंदर क्यू लिखा हुआ है। क्यू का क्या अर्थ होता है? क्यू का अर्थ देखने के लिए हमें इसको अलग करके देखना पड़ेगा। क्यू स्टैंड फॉर क्वालिटी। कैसे आए क्वालिटी? जैसा कि हम जानते हैं, नैक इंडिया के अंदर यूनिवर्सिटीज़ और हायर एजुकेशन के इंस्टीट्यूशन के लिए एक्रेडिटेशन का काम करता है। तो क्वालिटी कैसे आए, उसके लिए इस लोगो में ही आप देख रहे हैं एक्सीलेंस, क्रेडिबिलिटी और रेलेवेंस। एक्सीलेंस का अर्थ होता है उत्कृष्टता, क्रेडिबिलिटी विश्वसनीयता, जबकि रेलेवेंस प्रासंगिकता। अगर ये तीनों हम रख रहे हैं किसी भी इंस्टीट्यूट में तो निश्चित रूप से क्वालिटी या गुणवत्ता हमें मिलेगी। नैक के बारे में जानते हैं। नैक राष्ट्रीय मूल्यांकन और प्रत्यायन परिषद भारत में एक सरकारी संगठन है जो उच्च शिक्षा संस्थानों का आंकलन करता है और मान्यता देता है। इसके साथ साथ मैं बताना चाहूँगा आपको कि यह विश्वविद्यालय अनुदान आयोग वित्त पोषित एक स्वायत्त निकाय है, ऑटोनोमस बॉडी है, जो कि जिसका कि हेडक्वार्टर वो बेंगलोर कर्नाटक में स्थित है। आप देख रहे हैं ये यूजीसी का लोगो और ये जो आप इमेज देख रहे हैं ये इमेज है नैक के बेंगलोर स्थित हेडक्वार्टर की। NAAC was established in 1994 in response to recommendations of National Policy in Education 1986. NAAC की स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 की सिफारिशों के बाद की गई थी और इसकी स्थापना जैसा कि आप देख रहे हैं रेड कलर से 1994 में हो पाई थी। नैक दिल्ली कार्यालय का जो उद्घाटन है वो प्रोफेसर डीपी सिंह, जो कि यूजीसी के चेयरपर्सन रहे, 14 मई 2018 को अनुव्रत भवन दीनदयाल उपाध्याय मार्ग नई दिल्ली में किया गया।
विजन क्या है इसका? To make quality the defining element of higher education in India through a combination of self and external quality evaluation, promotion and sustains initiatives. यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा कि सेकेंड नवंबर 2018 तक आज अगर हम देखें इस रिकॉर्ड को तो 568 यूनिवर्सिटीज़ और 11,816 कॉलेजेस जो है वो नैक करवा चुके हैं, जिनमें से 206 यूनिवर्सिटीज़ और 1650 कॉलेजेस को ए ग्रेड प्राप्त हो चुका है। तो अभी बहुत से ऐसे संस्थान हैं जिनका नैक होना है और जिनको ए ग्रेड कम से कम प्राप्त करना है। फंक्शन देखते हैं, कई डिफरेंट टाइप की कमेटीज़ और डिफरेंट टाइप की काउंसिल के थ्रू इसके फंक्शंस चलते हैं। सबसे पहले इसकी एक एग्जीक्यूटिव या सबसे पहली जो काउंसिल मानी जाती है वो है जनरल काउंसिल, जिसको जीसी कहा जाता है, जिसका जो हेड होता है वो यूजीसी का जो भी चेयरपर्सन होगा, एक्स ऑफिशियो मेंबर, वो नैक के जीसी का प्रेसिडेंट बनेगा। इस समय जो प्रेसिडेंट हैं डॉक्टर मामीडाला जगदीश कुमार जी हैं। दूसरी तरफ मैं दिखा पा रहा हूं आप लोगों को इसी एग्जीक्यूटिव काउंसिल, इसके जो हेड होते हैं उनको चेयरपर्सन कहा जाता है। ये एमिनेंट एकेडमिशियन होते हैं। इस समय नैक के जो चेयरपर्सन हैं वो प्रोफेसर भूषण पटवर्धन जी हैं। इन दोनों के अलावा नैक की जो पावर होती है वो डायरेक्टर के पास होती है और आप देख पा रहे हैं मेरे इस स्लाइड में इस समय नैक के director professor S C Sharma ji हैं। जीसी, ईसी और डायरेक्टर के साथ इसमें एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेटर होते हैं, पॉलिसी मेकर्स होते हैं, सीनियर एकेडमिशियंस होते हैं। उन सब के थ्रू नैक के फंक्शन चलते हैं। नैक के प्रेसिडेंट, जैसा कि मैंने बताया, यूजीसी के जो भी चेयरपर्सन होंगे वो नैक के प्रेसिडेंट बनते हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं professor G R Reddy, doctor A S Desai, professor H P Gautam, professor A Nigavekar, professor S Thorat, professor Ved Prakash, professor D P Singh और इस समय डॉक्टर मामीडाला जगदीश कुमार नैक के प्रेसिडेंट हैं। जहाँ तक मैं चेयरपर्सन की बात करूँगा, these are the chairperson of NAAC और इस समय जो नैक के चेयरपर्सन हैं वो हैं प्रोफेसर भूषण पटवर्धन जी।
नैक के डायरेक्टर्स की मैं अगर बात करूँ तो ये सभी नैक के समय समय पर डायरेक्टर और ऑफिशिएटिंग डायरेक्टर्स रह चुके हैं। येलो कलर में ऑफिशिएटिंग है, रेड कलर के बेस में ये फुल फ्लैश डायरेक्टर हैं। इस समय नैक के director professor S C Sharma ji हैं। नैक कमेटीज़ की मैं अगर बात करूँ तो कुछ इसकी इम्पोर्टेंट जो काउंसिल और कमेटीज़ हैं वो हैं general council, executive committee, finance committee, standing committee, building committee, appeals committee, purchase committee, civil works committee, Rajbhasha committee, internal complaints committee. NAAC के ही वेबसाइट से ये नैक का ऑर्गेनाइजेशन चार्ट लिया गया है। जनरल काउंसिल के नीचे एग्जीक्यूटिव काउंसिल होती है और उनके नीचे डायरेक्टर होते हैं। डायरेक्टर के हेल्प के लिए एडवाइज़र, डिप्टी एडवाइज़र और फिर ये एडमिनिस्ट्रेटर सब मिलकर ये नैक का ऑर्गेनाइजेशन चार्ट बनता है। आगे बात करते हैं ग्रेडिंग की। नैक ग्रेडिंग की मैं अगर बात करूँ तो ग्रेड डी सबसे लोअर लेवल का माना जाता है। उसके ऊपर C, B, B plus, B plus plus, A, A plus, A plus plus. तो ये एक हायरार्किकल आप grading system eight grade ladder आप देख पा रहे हैं। सभी इंस्टीट्यूशन की ये चाह होती है, ये इच्छा होती है कि वो ए प्लस प्लस निश्चित रूप से अपने इंस्टीट्यूशन के लिए सिक्योर कर सकें। जिनको डी ग्रेड प्राप्त होता है उनको एक्रेडिटेशन नहीं मिल पाता। फाइव कोर वैल्यूज़ हैं नैक की। नैक की अगर कोर वैल्यूज़ की मैं बात करूं तो first of all contributing to national development, second fostering global competencies among students, third inculcating a value system among students, fourth promoting the use of technology, and last not least quest for excellence, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि कोर वैल्यूज़ आगे बढ़ जाएं। आगे बात करते हैं नैक मैनुअल की। नैक मैनुअल में क्राइटेरिया आपको मिलेंगे, की इंडिकेटर्स मिलेंगे, क्वालिटेटिव मैट्रिक्स मिलेंगे, क्वांटिटेटिव मैट्रिक्स मिलेंगे। यहाँ पर जैसा कि आप चार्ट में देख भी पा रहे हैं, सेवन क्राइटेरिया नैक के आप देख पा रहे होंगे। जो सेवन क्राइटेरिया हैं उनके नीचे उनके की इंडिकेटर्स हैं। जैसे क्राइटेरिया वन का की indicator में आप देख पा रहे हैं चार होते हैं। सेकेंड क्राइटेरिया में सात इंडिकेटर्स होते हैं, थर्ड में भी सात हैं, फोर्थ में चार हैं, फिफ्थ में चार हैं, सिक्स्थ में पाँच हैं और सेवेंथ क्राइटेरिया में तीन इंडिकेटर्स हैं। तो total criteria seven, total indicators thirty four, qualitative matrix total होती हैं थर्टी सिक्स, जिसमें कि वेटेज पॉइंट टू वन एट का स्कोर बनाते हैं। जबकि क्वांटिटेटिव मैट्रिक्स की अगर मैं बात करूं तो वो सेवेंटी नाइन है और जो वेटेज स्कोर है उसका वो सेवन एटी टू का होता है। और टोटल मैट्रिक्स वन थाउजेंड सभी क्राइटेरिया की मिलाकर या सभी क्राइटेरिया के अंदर जो मैट्रिक्सेस हैं उनको मिलाकर बनता है। आशा है नैक से रिलेटेड ये कुछ सामान्य जानकारी आपके ज़रूर काम आएगी। Thanks and regards.